Hello friend, आज की इस video में हम देखेंगे कि आप ek phone se dusarephonemephoto kaise transfer करेंगे, कैसे शेयर करेंगे। तो इस video को यदि आप कंप्लीट देखते हैं तो आप चाहे एक photo share करना चाहते हो या मल्टीपल, या फिर आप sabhi photo share करना चाहते हैं ek phone se dusarephonemephoto, तो बहुत आसानी से कर पाएंगे। तो कैसे करना है, कहाँ से करना है, सब कुछ मैं इस video में दिखाऊंगा। एक एम बी की क्वालिटी भी आपकी इधर उधर नहीं होगी, एकदम प्योर ओरिजिनल क्वालिटी में ek phone se dusarephonemephoto sabhi photos आएंगी। तो बस इस video को पूरा देखिए, आप हंड्रेड परसेंट सीख जाएंगे। आप गैलरी को ओपन करते हैं तो आपके फ़ोन की sabhi photos आ जाती हैं। एल्बम पर जाते हैं तो यहाँ पर sabhi folder आ जाते हैं। आप ऑल फोटोज़ पर क्लिक करेंगे तो sabhi आपके फ़ोन की फ़ोटोज़ यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो आप जिन भी फ़ोटोज़ को भेजना चाहते हैं उनको कैसे भेजेंगे, या फिर फोल्डर वाइज आप जा सकते हैं, जैसे कि कैमरा में आप जा सकते हैं, कैमरा की photo भेजना चाहते हैं, या फिर आप स्क्रीनशॉट, स्क्रीन रिकॉर्डिंग, या फिर आप जो भी आपने photo रखा हुआ है तो सबकी फोल्डर है, तो जिस भी फोल्डर के photo भेजना चाहते हो तो कैसे भेजेंगे ये भी हम आपको दिखाएंगे। तो भेजने की प्रोसेस सेम है, आप किसी भी फोल्डर को इस तरह सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ ऑल फोटोज़ पे, तो यहाँ पर sabhi, sabhi folder की फ़ोटोज़ आ जाती हैं, स्क्रीनशॉट आ जाते हैं, सब कुछ यहाँ पर आ जाता है। अब आप यहाँ पर जिसको भी भेजना चाहते हो उसको यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से एक भेजना चाहते हो तो एक सेलेक्ट करेंगे, मल्टीपल भेजना चाहते हो तो मल्टीपल सेलेक्ट करेंगे, sabhi को भेजना चाहते हो तो ऊपर डायरेक्ट सेलेक्ट कर देंगे, सब सेलेक्ट हो जाएंगे। हम सबको नहीं भेजना चाहते हैं, हम दो से तीन ही photo भेजना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं एक, दो और तीन, इन तीन फ़ोटोज़ को ही हम send करने वाले हैं। इस तरह से आप और भी ज़्यादा send कर सकते हैं, transfer कर सकते हैं, या फिर sabhi को transfer करना तो ऊपर सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर नीचे send का ऑप्शन मिल जाता है, send पर क्लिक कर देते हैं। send पर क्लिक करेंगे तो इतने सारे ऑप्शन खुलकर आ जाते हैं। बट दोस्त आप इन sabhi ऑप्शन को यूज़ किसी को नहीं करना है, जिस ऑप्शन को मैं बताऊँगा उसको यूज़ करना है। यहाँ पर दोस्त आप देख सकते हैं क्विक शेयर इस टाइम आपके फ़ोन में आ चुका है, लेकिन ये वर्क नहीं कर रहा sabhi phone में। और यहाँ पर दोस्त अब आपको यूज़ करना है share me application. Share me application आप जो है प्ले स्टोर में जाएंगे, प्ले स्टोर से आपको ये एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। शेयर मी लिखेंगे, शेयर मी तो इस तरह का एप्लीकेशन आ जाएगा दोनों फ़ोन में, सामने वाले के फ़ोन में भी अपने फ़ोन में भी, ठीक है। क्योंकि दोस्त इसमें आपकी photo की क्वालिटी रिड्यूस नहीं होती है, आपकी photo की क्वालिटी एकदम ओरिजिनल और सेम टू सेम रहती है, इसीलिए एप्लीकेशन का यूज़ करना है। और इसके डाउनलोड करोड़ों में है, ठीक है ना। तो दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं शेयर मी एप्लीकेशन आपको सामने वाले फ़ोन में जैसे ही ओपन करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं सामने वाले के फ़ोन में, तो आपको इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब सामने वाले फ़ोन में रिसीव का ऑप्शन आता है, रिसीव पर क्लिक करें क्योंकि उसमें हमें रिसीव करना है। तो यहाँ पर अलाउ पर क्लिक करेंगे तो क्यू आर कोड आ जाता है सामने वाले फ़ोन में। अब आपको अपने फ़ोन में भी शेयर मी एप्लीकेशन में ही क्लिक कर देना। शेयर मी एप्लीकेशन में क्लिक करेंगे और क्यू आर कोड यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेगा अगर पहली बार आप कर रहे हैं तो, तो जैसे परमिशन दोगे तो क्यू आर कोड स्कैन करने का ऑप्शन आएगा, स्कैन कर दोगे तो यहाँ पर कनेक्ट का ऑप्शन आएगा, कनेक्ट पर क्लिक करोगे तो इस तरह से कनेक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा। यहाँ पर ये photo देख सकते हैं चली जा चुकी हैं। और आप शेयर करना चाहते हैं और photo share करना चाहते हैं, शेयर मोर फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस तरह से photo सेलेक्ट कर देंगे, जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं और भी चीज़ें भेजना चाहते हैं तो इसी तरह से सेलेक्ट बस कर दीजिए तो वो भी send हो जाएगा, ठीक है ना। दोबारा कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। तो दोस्त इस तरह से आप send पर क्लिक कर देंगे तो ये भी जा चुकी हैं। तो इस तरह से आप मल्टीपल फ़ोटोज़ मल्टीपल चीज़ें भेज सकते हो, ठीक है ना, शेयर मोर फाइल्स पर क्लिक करके। अब दोस्त यहाँ पर आपको बार-बार कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। I hope आपको यहाँ से सीखने को मिला कि किस तरह से आप शेयर कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आपकी फ़ोटोज़ की क्वालिटी सेम टू सेम वही रहती है, एक, एक के बी भी रिड्यूस नहीं होती है।
अब यहाँ पर चलिए मैं इसे डिस्कनेक्ट करता हूँ, बाहर आ जाता हूँ, यहाँ पर भी मैं बाहर आ जाता हूँ। तो दोस्त यहाँ से आई होप आप सीख गए हैं किस तरह से अपनी फ़ोन के ek phone se dusare phone me photo आप शेयर करेंगे, transfer करेंगे। यहाँ पर आप गैलरी ओपन करेंगे और गैलरी में फिर आकर आपको क्या-क्या चीज़ें करना है, अगर फोल्डर वाइज और कहीं फोल्डर की भेजना है तो बस उस फोल्डर को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर उसको उसी तरह सेलेक्ट करेंगे और सेंड का ऑप्शन आता है, बस फिर आपको शेयर मी एप्लीकेशन का यूज़ करना है और जैसे मैंने बताया वही चीज़ कर देना है। शेयर मी फर्स्ट टाइम इंस्टॉल करेंगे तो परमिशन मांगेगा, तो आपको अलाउ अलाउ कर देना है, परमिशन दे देना है पहली बात तो, ठीक है ना। आई होप आपको वीडियो से हेल्प मिलता है। यदि आप भी कर पा रहे हो, शेयर कर पा रहे हो, transfer कर पा रहे हो तो आप हमें जरूर चैनल को subscribe करिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाते रहते हैं। थैंक यू चैनल विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि और किसी भी तरह की क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, प्रकाश पाजी ऑफिशियल हमारा इंस्टाग्राम आईडी है। धन्यवाद, चैनल विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।